Hello investor, welcome back to my YouTube channel digital service. दोस्तों, इस वीडियो में आज हम ऐसे स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं जो आपको स्विंग ट्रेडिंग के लिए नहीं बल्कि portfolio में बाय कर कर चलना है। यानी कि इस स्टॉक में आपको बहुत ही छोटा सा अमाउंट निवेश करना है और यहाँ पर हम इस कंपनी के फंडामेंटल्स, कंपनी के कुछ जो बेसिक पॉइंट्स हैं उस पर डिस्कशन भी करने वाले हैं। साथ ही साथ कंपनी के फंडामेंटल्स, कंपनी के बिजनेस मॉडल और कंपनी में क्या चीज़ें थी जो हमने जिसको देखकर इस कंपनी को पिक किया है। तो ज़रूर आप लोग इस वीडियो को बिना स्किप करे ज़रूर देखें। बाकी जो लोग ने सुवेन लाइफ साइंसेस के जो शेयर्स की मैंने बात करी थी, आज से तीन दिन पहले हमारे वीडियो आया था, उस पर अगर आपने स्टॉक को होल्ड किया हुआ है तो आप इसे यहाँ पर होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। जो स्टॉप लॉस दिया गया था उसको आपको यहाँ पर फॉलो करना है। जो टारगेट आपको यहाँ पर हमने दिए थे वो ज़रूर आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। इसके अलावा अगर आपने देखा होगा आज इंडियन मार्केट में हमको काफ़ी थोड़ी सी वॉलेटिलिटी दिख रही थी, लेकिन उसके बाद हमें अच्छे खासे यहाँ पर अच्छे पॉइंट्स यहाँ पर निफ्टी के अंदर भी जाते हुए दिखाई दिए हैं। अब यहाँ पर इंडियन मार्केट में तेज़ी क्यों थी? देखिए, यहाँ पर चाइना की तरफ से एक न्यूज़ निकल कर आ रही थी। एक आर्टिकल है यहाँ पर, China ends Covid quarantine for travellers in January. अब इस न्यूज़ को आपने नहीं पढ़ा है, जाकर डिटेल से पढ़ लीजिएगा। इसका पूरा इम्पैक्ट यहाँ पर हमको stock market में आज दिखाई दिया है, जिसकी वजह से अगर आप बात करें मेटल सेक्टर की, तो मेटल सेक्टर में करीब हमको जो इंडेक्सेस थे इनके करीब सवा चार परसेंट के आसपास की तेज़ी दिखाई दी, जिसके अंदर अगर हम बात करें नेशनल एल्युमिनियम, जिंदल स्टील या फिर टाटा स्टील, हमको एक अच्छी खासी तेज़ी यहाँ पर दिखाई दी। यानी कि टॉप गेनर में आज हमको मेटल सेक्टर ही यहाँ पर दिखाई दिए हैं। तो बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव न्यूज़ थी, नहीं देखा है जाकर देख लीजिएगा। बहुत ही यहाँ पर आपको सीखने भी वाले इस न्यूज़ को अगर आप देखते हैं तो बहुत कुछ यहाँ पर आपको पता भी चलने वाला है। तो चलिए यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं उस स्टॉक्स के बारे में जिसको हमने यहाँ पर आज पिक किया है। तो यहाँ पर देखिए, अगर हम बात करें कि इस कंपनी को हमने यहाँ पर पिक क्यों किया है फॉर the long term, तो सबसे पहले यहाँ पर अगर बात करें कंपनी के पीईजी रेशियो, यहाँ पर कितना दिखाई दे रहा है, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, एक परसेंट से कम अगर ये पीईजी रेशियो में दिखाई देता है तो उस कंपनी में काफ़ी ज़्यादा संभावनाएं होती हैं कि भविष्य में ग्रोथ करेगी। अब कंपनी यहाँ पर एक बहुत ही माइक्रो कैप कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, यहाँ पर उसके बावजूद भी कंपनी डिविडेंड दे रही है। उसके बाद इसका रिटर्न कैपिटल एम्प्लॉयड अगर आप देखें तो करीब 21% का है। साथ ही साथ रिटर्न ऑन इक्विटी भी हमको 23% की यहाँ पर दिखाई दे रही है। प्राइस टू बुक वैल्यू है 4.92 का, स्टॉक ट्रेड कर रहा है 21 के मल्टीपल पी पर। अब यहाँ पर कंपनी इतनी छोटी है, लेकिन अगर आप इनके क्लाइंट्स देखते हैं तो इसके अंदर M R F, Apollo, T V S, CEAT, JK tyres, IOCL, Mangalore refinery, Hyundai construction equipment जैसी बड़ी कंपनी यहाँ पर हमको दिखाई दे रही हैं। अब आखिर कंपनी ऐसा क्या करती है कि इतने बड़े-बड़े क्लाइंट्स हमको यहाँ पर इस कंपनी में दिखाई दे रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले बात करते हैं, प्रेजेंटली जो कंपनी है वो ऑन्स करती है, operates five manufacturing units in Himachal, Maharashtra, West Bengal, Tamil Nadu and Haryana. यानी कि एक small cap company, micro cap company है, उसके बावजूद यहाँ पर इनके पास पाँच मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ भी हैं इंडिया के अं-, अगर हम इंडिया के अंदर की बात करते हैं तो तो काफ़ी अच्छी कंपनी है, काफ़ी अच्छे फंडामेंटल्स हैं, काफ़ी अच्छी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है। किसी भी कंपनी के पास अगर खुद की मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ होती है तो उस कंपनी के बिजनेस को ग्रोथ करने में काफ़ी हद तक संभावना, काफ़ी हद तक उस कंपनी में ग्रोथ होने की संभावनाएँ होती हैं। अब यहाँ पर अगर हम जियोग्राफिकल प्रेजेंस की बात करें तो एफ वाई ट्वेंटी वन में कंपनी ने एक्सपोर्ट के बिजनेस को भी स्टार्ट किया था, जिसमें इन्होंने थाईलैंड, टर्की, श्रीलंका जैसे देश में अपने एक्सपोर्ट के बिजनेस को बढ़ाया और इसके साथ ही साथ यहाँ पर इन्होंने इसकी जो यूरोपियन मार्केट में भी अपने मौके को तलाशा है। एफ वाई ट्वेंटी वन की अगर बात करी जाए तो एक्सपोर्ट्स के माध्यम से इन्होंने करीब सात परसेंट का रेवेन्यू जनरेट किया है। हालांकि एफ वाई ट्वेंटी से अगर हम देखें तो यहाँ पर माइनर सा डिक्लाइन भी दिखाई दिया है, लेकिन डरने की कोई बात नहीं है क्योंकि कंपनी लगातार प्रयास कर रही है कि वो अपने बिजनेस को एक्सपेंड करें, जिसका जीता जागता उदाहरण भी हमको यहाँ पर अभी कंपनी के बिजनेस में दिखाई देगा, आगे जो हम डिस्कशन करने वाले हैं। अब यहाँ पर कंपनी का जो नाम देखने आए हैं तो कंपनी का नाम है Tina rubber and infrastructure limited, जो प्राइमरीली इंगेज्ड है conversion of end of life tyres into crumb rubber and steel wires obtained in the process. यानी कि ये क्रम्ब रबर, स्टील वायर्स यानी जो टायर्स होते हैं उसकी जब लाइफ ख़त्म होने वाली होती है तो इसको रिसाइकल कर कर ये क्रम्ब रबर, स्टील वायर्स के प्रोसेसिंग में यह काम करते हैं। अब इसका यूज़ कहाँ किया जाता है, तो उसके बाद जो भी रिसाइकल करते हैं बेसिकली इसका जो इंडस्ट्री है, कौन सी वो इंडस्ट्री जहाँ पर यूज़ करते हैं, तो आप यहाँ देख सकते हैं कि रोड रिपेयर करने में, टायर्स में और ऑटो पार्ट इंडस्ट्री के अंदर इसके जो भी केमिकल्स हैं, जो भी प्रोडक्ट कंपनी बनाती है उसको रिसाइकिल करके जो ये बना रहे हैं उसको यूज़ किया जाता है। यानी कि रबर को रिसाइकिल करके जो भी प्रोडक्ट बनाते हैं इस इंडस्ट्री को यहाँ पर ये बेसिकली सप्लाई करते हैं। तो काफ़ी अच्छा डाइवर्सिफाइड बिजनेस भी यहाँ पर हमको इस कंपनी का आता हुआ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर मार्केट कैप देखें तो मैंने आपसे क्या बोला था, एक बहुत ही माइक्रो कैप कंपनी है। देखिए आप लोगों को पता होगा कि मैं उन स्टॉक्स को ही portfolio में बाय करने के लिए कहता हूँ जो एक माइक्रो कैप या स्मॉल कैप या मिड कैप जैसी कंपनियां हैं, क्योंकि ज़्यादातर चैनल्स पर आप लोगों ने देखा होगा कि वो Reliance, H D F C bank, या बजाज फाइनेंस शेयर को बाय करने के लिए बोलते हैं। लेकिन ये उन लोगों के लिए है जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा है, जिनका बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाइड portfolio है। अब यहाँ पर सबसे बड़ी फ़ायदा क्या होता है, देखिए कि स्मॉल कैप कंपनी है, अच्छे बिजनेस को कर रही हैं, तो यहाँ पर आप लोगों को बस करना ये होता है कि उन कंपनियों को पिक करिए जिनके बिजनेस फ्यूचर में बढ़ेंगे, कंपनी के फंडामेंटल अच्छे हों, कंपनी के प्रमोटर्स अच्छे हों, कंपनी के बिजनेस ग्रोथ कर रहा हो। तो वहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि लर्निंग के लिए पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, बारह सौ, पंद्रह सौ, जो आप क्या रिस्क कैपेसिटी हो, जिसको खोने का डर बिल्कुल भी ना हो। अगर आप किसी भी कारणवश वो पैसे आपके चले जाते हैं तो यहाँ पर रिस्क बहुत छोटा हो और आपको कोई फ़र्क ना पड़े। लेकिन जिस तरह की कंपनी, जिस तरह के बिजनेस मॉडल पर कंपनी काम कर रही है, अगर यहाँ से ये दस गुना भी चल गया ना तो आपको एक अच्छे खासे पैसे बना कर दे देगा। तो ये लर्निंग के लिए बहुत अच्छे स्टॉक्स होते हैं, ज़रूर आप लोगों को ऐसी स्मॉल कैप कंपनियों पर नज़र बनाकर रखनी चाहिए। अब यहाँ पर इनका रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड हमने बताया था आपको पहले ही, फेस वैल्यू दस रुपये की है। भविष्य में कभी भी आपको यहाँ पर ये अपने शेयर को स्प्लिट कर कर रिवार्ड भी दे सकते हैं। अब यहाँ पर कंपनी की सेल्स अगर देखिए तो 2011 में 107 तीन करोड़ की सेल्स रहा करती थी, जो कि अच्छी खासी बढ़ रही थी और बढ़ते बढ़ते मार्च 2016 तक आते आते इनकी सेल्स हमको बढ़कर 530 करोड़ की होती हुई दिखाई दी थी। लेकिन उसके बाद इनकी सेल्स काफ़ी हद तक गिरी। 2017 में 69 करोड़ की सेल्स थी और यहाँ पर अभी इन्होंने अपने सेल्स को बढ़ा कर कर करीब 278 करोड़ का कर लिया है। अब क्योंकि देखिए माइक्रो कैप कंपनी है तो इनके बिजनेसेस में काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी हमें दिखाई देती है। अब देखिए छोटी कंपनी होती हैं तो आप सभी को पता है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर प्रेशर भी होता है कंपनियों के ऊपर। तो कंपनी में सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है कि यहाँ पर ग्रोथ करने की अपार संभावनाएं होती हैं इस तरह की कंपनी को। और अगर यहाँ पर इनका मार्केट कैप अभी 400 करोड़ के आसपास अगर दिखाई दे रहा है, 4000 करोड़ भी चला गया ना, तो एक अच्छे खासे रिटर्न इस कंपनी में आप लोगों को मिल सकते हैं। अब यहाँ पर इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अगर देखें तो यहाँ पर हमको बेहतर दिखाई दे रहा है, करीब 16% के आसपास यहाँ पर ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन रखते हैं, जो कि पहले 4% का रहा करता था। यानी कंपनी सेल्स अपनी बढ़ा रही है और अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को भी बढ़ाती हुई नज़र आ रही है, जो भी किसी भी कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट्स यहाँ पर हमको दिखाई देते हैं। अब यहाँ पर इनका नेट प्रॉफिट अगर देखें तो पहले देखिए इनकी सेल्स भले ही ज़्यादा दिखाई दे रही होगी आपको, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कितना था इनका, 22 करोड़ का था। लेकिन अभी इन्होंने अपने ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को जब बढ़ाया है तो इनका नेट प्रॉफिट भी हमको यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। अभी करीब 19 करोड़ का यहाँ पर नेट प्रॉफिट हमें दिखाई दिया है और अभी आगे के अपकमिंग जो रिजल्ट्स हैं क्वार्टरली वो आने को देखने को मिलने वाले हैं। अब इनका अर्निंग पर शेयर भी यहाँ पर देखिए आप काफ़ी हद तक बढ़ चुका है और करीब 22 का ईपीएस यहाँ पर कंपनी जनरेट करने में कामयाब हो रही है। अब कंपनी के कुछ बहुत ज़्यादा पॉजिटिव पॉइंट्स हैं यहाँ पर। अगर इनकी आप कंपाउंड सेल्स ग्रोथ देखिए, पाँच साल में 28% की सी ए जी आर से कंपाउंड, कंपाउंड प्रॉफिट ग्रोथ पाँच साल में 31% के सी ए जी आर से और स्टॉक प्राइस सी ए जी आर अगर देखें 63% के सी ए जी आर से यहाँ पर कंपनी ने रिटर्न दिया है। वहीं पर तीन साल में one eighty eight one eighty eight percent, एक साल में एक सौ सड़सठ यानी वन हंड्रेड सिक्सटी सेवन परसेंट के। अब अगर आप सोचिए कि आप रिलायंस, बजाज फाइनेंस या जो भी लार्ज कैप कंपनियां हैं, अगर आप उस पर निवेश करते हो, क्या आपको इस तरह के सी ए जी आर से रिटर्न मिल सकते हैं? आप खुद से प्रश्न करिएगा। हाँ, जब ये कंपनी स्टार्टिंग अपने इनिशियल स्टेज पर होंगी तो इन्होंने भी इस तरह के रिटर्न बनाकर दिए हैं और आज ये लार्ज कैप कंपनी बन गई हैं। तो सोचिए अगर आप यहाँ पर इस तरह की जो छोटी कंपनी है, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि आप उन कंपनियों में निवेश करिए जिनके बिजनेस मॉडल अच्छे ना हो, जिसके ऊपर बहुत डेप्ट हो, कंपनी की सेल्स अच्छी ना हो। आप लोग जो पेनी शेयर्स खोजते हैं ना कि इस पेनी शेयर में जो एक रुपये एक पैसे दस पैसे के शेयर हैं, उसमें अगर हम यहाँ पर एक हज़ार रुपये लगा दें तो आपके एक लाख बन जाएंगे, बिल्कुल नहीं कहता हूँ। यहाँ पर मेरा व्यू है कि इस स्टॉक्स में आपको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है। लॉन्ग टर्म का मतलब है कम से कम अभी पाँच साल आपको इस कंपनी में समय देना है। पाँच साल बाद डिसाइड करेंगे कि कंपनी के बिजनेस में क्या ग्रोथ है, कंपनी आगे सर्वाइव कर पाएगी या नहीं, या किस हिसाब से कंपनी आगे बढ़ पाएगी, उसके बाद आपको डिसीजन लेना होता है। तो अभी के लिए आप ज़रूर पाँच साल के लिए स्टॉक को बाय कर कर चल सकते हो। रिजर्व भी देखिए यहाँ पर कंपनी का करीब 76 करोड़ का हमको दिखाई दे रहा है। तो और भी कुछ पैरामीटर हैं, वीडियो बहुत लंबा हो रहा है तो ज़्यादा खींचूंगा नहीं वीडियो को, बस इतना ही कहूँगा कि यहाँ पर आप लोग स्टॉक को बाय कर कर चलिए। प्रमोटर के पास करीब 74% की हिस्सेदारी है। एफ I I's ने भी देखिए यहाँ पर छोटी सी कंपनी में पैसा लगाना स्टार्ट कर दिया है। अब यहाँ F I Is, D I Is, government या पब्लिक, हर एक के पास हिस्सेदारी है। इतनी छोटी कंपनी में आप सोचिए कि F I Is, D I Is और गवर्नमेंट पैसा लगा रही है तो ज़रूर इस कंपनी में कोई ना कोई ऐसी बात खासियत होगी जिसके वजह से जो बड़े निवेशक हैं इसकी ओर आकर्षित हो रहे हैं। बल्कि प्रमोटर ने भी करीब 74% की हिस्सेदारी रखी है, यानी कि इनको भी अपनी कंपनी के ऊपर पूरा भरोसा है। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर डॉली खन्ना जैसे निवेशकों ने भी यहाँ पर इस स्टॉक को बाय किया हुआ है। तो ये बिल्कुल मैं नहीं कहता हूँ कि कभी भी किसी ऐसे स्टॉक्स निवेशक, बड़े निवेशक को देखकर आप स्टॉक को बाय करिए। सिर्फ एक मोटिवेशन, मोटिवेट होने करने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि बड़े-बड़े निवेशक ऐसे ही पैसा नहीं लगा देते हैं। तो ज़रूर आप भी यहाँ पर इस तरह की कंपनी को एनालिसिस करिए, सेल्फ एनालिसिस करिए, उसके बाद कोई भी डिसीजन लीजिए। और हाँ, कभी भी एक बड़ा अमाउंट इस तरह की स्मॉल कैप कंपनियों में नहीं लगाना है, क्योंकि जितनी तेज़ी से ये स्टॉक आपको ऊपर को जाते हुए दिखेंगे, वैसे ही जैसे अगर मार्केट में कोई भी वर्स्ट न्यूज़ आती है, वर्स्ट सिचुएशन होती है, तो उतनी तेज़ी से आपको नीचे गिरते हुए दिखाई देंगे। लेकिन हाँ, अगर आपने स्टॉक को सही से एनालिसिस किया हुआ है तो ज़रूर आप लोग उस गिरावट में स्टॉक को यहाँ पर पिक करोगे और एक अच्छे रिटर्न यहाँ पर ले सकोगे। आई होप यहाँ पर आप लोग काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आप लोग स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो आप लोग चाहो तो हमारी डेमो, जो हमारी Demo Group है हमारा, उसको भी ज्वाइन यहाँ पर कर सकते हो, जिसमें सेवन डेज के लिए ट्रेडिंग दी जाती है, जहाँ पर आप ट्रेडिंग के थ्रू प्रॉफिट भी जनरेट कर सकते हैं। तो इसी तरह की क्वालिटी कंटेंट को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।